और उसके बाद हम लोग राहुल गांधी जी का आवास गए हैं तो उनके पीए से बात होने के बाद पीए क्या किये ना कि उनको फोन कियें जब फोन कियें तो उन्होंने कहा कि इनको बोलिए कि हम 23 के बाद हम आएंगे तो 23 के बाद इन लोग हम से मिल लेंगे बिल्कुल मिलेंगे इन लोग से जब जारखन से आये हुए तो इन लोग का बात हम बखो भी तो पर समझेंगे सरकार में जो राहूल गांध जी है उन्होंने अपने चिंतन सीवीर के बैठक के अंतिम दोर में कहा है कि जो भी जारखन के युवां है आपने जिस वादे के साथ सरकार बनाई थी सत्ता में आई थे मंत्री बने हैं आप उसी वादा को पुरा करें नि तो जो आपको मंत्री आपको मंत्री पत से हटा भी सकते हैं नमस्कार मैं हूँ राशेका बजाज और आप देख रहे हैं जी एन भारत पंचायत सचेव अभियार्थियों की 35 दिनों से धरना प्राजरेशन अभी तक जारी है कुछ अभियार्थी दिल्ली गए थे तो आईए इन से जानते हैं कि इनका दिल्ली में क्या हुआ? उन्होंने हमें आस्वस्त किया कि हम आपकी बातों को जारखन में बखो भी तोरफ उतारेंगे और काफी अच्छे तरीके से हम अपना चिंतन सीविर में आपकी न्युक्ति करवाने के मांग करेंगे और उसके बाद हम लोग राहुल गांधीजे का आवास जब किये हैं तो उनके पीए से बात होने के बाद पीए क्या किये है ना कि उनको फोन किये हैं जब फोन किये तो उन्होंने कहा कि इनको बोलिए कि हम 23 के बाद हम आएंगे तो 23 के बाद इन लोग हम से मिल लेंगे बिलकुल मिलेंगे इन लोग से जब जारखन से आयो हुए है तो इन लोग क और human chain मनाने के लिए हम लोग वापस आयों है, human chain मनाने के बाद मैं फिर वापस लोड़ जाऊंगा, लेकिन फिलाल अभी हमें इस सरकार से बहुत उम्मीदे हैं, कि सरकार हमारी बात मानेगी, हमारी नुक्ति कराएगी, और इसलिए हम लोग यहां पहुचे हैं, और चुकि अ मंत्री बने हैं, आप उसी वादा को पूरा करें, नि तो जो आपको मंत्री बनाए हैं, वो आपको मंत्री पत से हटा भी सकते हैं, तो जाहिर से बात है कि राहूल गांधी जैने हमारे पक्ष में बातों को रखी है, हमें काफी उम्मीदे हैं, काफी आशाई हैं, जिस आश सेट का मुवमिन्ट चल रहा था राहूल गाने जी ने सिर्फ राहूल गाने जी पास सिर्फ पुछ लड़के जब पहुंचे थे तो उनके एक फोन कॉल से सी सेट में ना सिर्फ अटेंब मिला बलके एज कट अब को भी बढ़ा दिया गिया तो जाहिर से बात है कि हमें मॉजल त्यार कर रखा है जब प्रस्ताव बन चुकी है तो फिर आप लोग घबराईए मत आपके नुक्तिम कराएंगे कल हम लोग मानस रिंखला बनाएंगे और विसार मानस रिंखला बनेगा बहुत पिछला बार हम लोगों ने केवल 1200 का एक जहांकी दिखाया था अभी पूरा आंदोन अभी बाकी है हमारा और कल हीमन चिन बनाएंगे और बहुत त्विशाल हम बनेगा और केबिनेट के बाहर हम लोग का रणनेती बन रही है कि हम कैसे और भी अधीक लोगों को पर जोड़ सकें ताके हमारा मुवब्मेंट जो है आंदोलों जो है मजबूत हो जारखन के युवाओं को संदेश हम क्या देंगे जब हम दहली गए थे न तो वहीं पर युवाओं के साथ काफी गलत हो रहा है पांच साल हो चुकी है ना कोई वेकेंसी आया है ना कोई नोकरी मिल रही है और कुछी नियुक्तियां अगर आई हुई भी थी जो इधर क्या बोलते हैं ना साउथ इस इंडियन गताथ उसके बाद भी उन लोगों ने काफी अच्छी तरगे से बात रखा कि जारखन के युवाओं के साथ सच में जात्ती हो रहा है और इसलिए सरकार को अच्छा काम करना चाहिए यहां के युवाओं के लिए इसलिए हमारी नियुक्ति और सौब के नियुक्ति भाई सकते हैं लेकिन युवाओं के दर्दों को समझ नहीं पा रहे हैं पांस साल से कोई वेकेंसी नहीं आ रही है आप उसी के परोसी राज लिजे आप लिजिए उन्होंने ये भी कहा है कि बिहार का एक स्टुट से मैंने बात क नियुक्ति और ह हो रहा तो उन्हें युक्ति अधित नाथ के आञे कही नितिसकुमार करा कंlingen कुए राजस्तान का है वह अपने राईजे के बारे में परसंसा कर नहीं पा रहे हैं जब वहाँ को छोटा है कि हमारे मुक्हमंतरी कैसे हैं लेकिन यहां तो आप लोगों ने सुना कि यह लोग दिली गए थे और दिल्ली में क्या हुआ आप लोगों ने विस्तार पुर्वक सुना दिल्ली में राहूल गांधी से तो मुलाकात नहीं हो पाई लेकिन ये लोग अविनाश पांडे से जरूर मिले उन्होंने भी आशवाशन दिया और कल इनोंने बड़ी संख्या में मानव श्रिंखला बनाने की भी बात कही रांची से सायोगी सोनू पांडे के साथ मैराश का बजाज जीन भारत अपने राजिस जूड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकें बटन दवाना ना भूले